हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है अगेन आपके अपने चैनल पे। तो आज हमारे वीडियो कौन से टॉपिक पे होने वाली है, जैसे मैं आपको एग्जांपल बता देता हूँ। आप एक प्रीमियम को 100 पे बाय कर देते हो, आपका एसएल रहता है एटी रुपीज़ का, और मार्केट आपका ब्रेकडाउन ब्रेकडाउन जो कुछ भी आपने सी बाय किया है, पी बाय किया, आपने स्टॉक बाय कर दिया, जो कुछ भी है वो आपके साथ चलता है। आपका 100 का प्रीमियम जो है वो 150, 160 पे चला जाता है, आपको अच्छा खासा प्रॉफिट दिखता है। और कुछ टाइम के बाद जैसे मार्केट का मोमेंटम रुक गया, रिवर्सल जो कुछ भी आ गया, आपका प्रीमियम नीचे चला जाता है 120 पे, फिर भी आप इसको होल्ड करके बैठते हो। देन ये आपके बाइंग प्राइस पे आता है, फिर भी आप इसको होल्ड करते हो, और फाइनली वो आपको एसएल हिट कर देता है और आप निकल जाते हो। तब आपके दिमाग में आता है यार मेरा ट्रेंड मैंने सही पकड़ा था, मेरा स्टॉप लॉस भी सही था, मेरे मोमेंटम भी पकड़ा था, बट मेरा एक टाइम के बाद मुझे प्रॉफिट दिख रहा था, बट वो मेरा प्रॉफिट पूरा लॉस में कन्वर्ट हो गया। जो एक्सपीरियंस लोग हैं इनको ये पता है, बट बिगिनर लोगों को ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है। तो आज उसी कंसेप्ट के ऊपर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, जो कि है trailing stop loss, है ना। स्टॉप लॉस मतलब क्या, सबसे पहले मैं बता देता हूँ। अगर आपने कोई चीज़ को 100 पे बाय किया है, कोई प्रीमियम पकड़ लो, स्टॉक पकड़ लो, तो आपका प्रॉफिट का टारगेट होता है कि मैं इतना प्रॉफिट लेके जाऊंगा और मेरा इतना लॉस मैं आज दिन के लिए ले सकता हूँ या फिर मैं एक ट्रेड में ले सकता हूँ। ये जो आप पूरा लॉस का कैलकुलेट करते हो ना, इसको कहते हैं हम लोग स्टॉप लॉस। मतलब इसके नीचे जाने के बाद मैं एग्जिट कर दूंगा, इतना लॉस मैं अफोर्ड कर सकता हूँ। तो ये जो स्टॉप लॉस है आप किस किस चीज़ में लगा सकते हो। जैसे हमारी तीन टाइप्स में ट्रेडिंग होती है। एक होता है रेगुलर जो हम लोग स्टॉक्स में करते हैं, दूसरे दूसरा होता है हम लोग फ्यूचर्स में करते हैं, और तीसरा होता है हमारे ऑप्शंस में करते हैं, जहाँ पे ऑप्शन बाइंग होती है और ऑप्शन सेलिंग भी होती है, है ना। तो यहाँ पे मैं आपको चार्ट पे एक चीज दिखा देता हूँ। देखो मार्केट ने क्या किया, मार्केट ने यहाँ पे एक ब्रेकआउट कर दिया, ये जो स्विंग था यहाँ से मार्केट ने ब्रेकआउट कर दिया। अब मोस्ट ऑफ ट्रेडर क्या करेंगे, अगर आप यहाँ पे क्या कर, मैंने बाइंग पोजीशन, मैंने यहाँ पे लॉन्ग पोजीशन लगा दी, हम लोग यहाँ पे लॉन्ग करेंगे, हमारा एसएल जो इस स्विंग के नीचे रहेगा और हम लोग वन इस टू टू का टारगेट रखेंगे, है ना। ये हमने वन इस टू टू का टारगेट रख दिया। प्लान सही था, सब कुछ सही था। मार्केट आज यहाँ से निकल गया, मैं वन इस टू टू पे यहाँ पे एग्जिट कर दिया, okay. But as a beginner लोग क्या करते कि यहाँ पे प्रीमियम, जैसे अभी इस मार्केट ने यहाँ पे 200 पॉइंट की रैली कर दी, तो आपका प्रीमियम जो है वो 100 प्लस तो बड़ा होगा। जैसे ही आपने वहां से एग्जिट कर दिया, आपको दिख रहा है कि वो 100 का प्रीमियम और बढ़ना स्टार्ट हो रहा है, आप फिर से उसमें घुसोगे, बट मार्केट आपको बाहर निकालेगा, देन वो ऊपर रैली करेगा, फिर आपकी ओवर ट्रेडिंग हो जाएगी, वो अलग कंसेप्ट हो गई। बट ये क्या है कि आप एक टारगेट लगाते हो, आप एक एसएल लगाते हो और आपके ट्रेड को एग्जीक्यूट करते हो। यहाँ पे क्या है, अगर आप फ्यूचर्स में ट्रेड करते हो तो फ्यूचर्स में जो है आपको ट्रेलिंग एसएल कैसे यूज करना है और ऑप्शंस में ट्रेडिंग करते हो वो ट्रेलिंग एसएल यूज करना, हम लोग वो देखेंगे। क्योंकि जैसे ही अगर बहुत से ट्रेडर जो होते हैं वो प्रीवियस स्विंग के नीचे एसएल लगाते, स्विंग नंबर 1, swing number two, swing number three, swing number four, ऐसे स्विंग जो चलते हैं, मतलब जब जब मार्केट यहाँ से मैंने एसएल लगा था, मार्केट यहाँ पे आने के बाद ये स्विंग बनाया तो मैंने मेरा ट्रेलिंग एसएल को यहाँ पे लगा दिया। उसके बाद ये ऊपर जाने के बाद मैंने मेरा ट्रेलिंग एसएल को यहाँ पे लगा दिया, ये स्विंग के साथ मैंने ये एसएल लगा दिया। अब ये हो गया चार्ट पे, मैं आपको प्राइस के साथ इसको बता देता हूँ। मतलब आपने किसी, आपको टेन थाउजेंड का आपने इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, आपने पकड़ा था कि मैं फाइव हंड्रेड रुपीज़ का लॉस ले लूँगा और उसके अगेंस्ट मैं थाउजेंड प्लस तो प्रॉफिट कर दूंगा। एक टाइम के बाद आपका जो प्रॉफिट है, आपने क्या किया था, फाइव हंड्रेड का आपने लॉस फिक्स किया था, बट आपका प्रॉफिट जो है वो वन थाउजेंड दिख रहा है, है ना। तो आप क्या करोगे, आप एक फिक्स अमाउंट पकड़ोगे कि मैं इतनी फिक्स अमाउंट जो है मैं घर लेके जाऊंगा, अब मैं यहाँ से लॉस नहीं लूंगा। ये जो आप फिक्स अमाउंट पकड़ते हो ना, इसे हम लोग कहते हैं ट्रेलिंग एसएल। तो ये आप स्टॉक्स में कैसे यूज कर सकते हो और ऑप्शंस में कैसे यूज कर सकते हो, ये मैं अभी आपको बता देता हूँ। फिर जैसे ही ये जो स्विंग बना रहा है मार्केट, ये स्विंग के साथ आप एसएल को ट्रेल कर सकते हो। मतलब यहाँ पे आपको दिख रहा है कि ये मेरा स्विंग के नीचे का एसएल है, उसके बाद मैं यहाँ पे ट्रेल कर दिया, उसके बाद मैंने यहाँ पे ट्रेल कर दिया, उसके बाद मैंने यहाँ पे ट्रेल कर दिया, मैं ट्रेलिंग करते करते गया। मतलब मेरा बाइंग प्राइस के ऊपर अब मार्केट चल रहा है और यहाँ से अब मुझे लॉस नहीं होगा। मतलब फॉर एग्जाम्पल अगर यहाँ से आप यहाँ, यहाँ से मार्केट का ब्रेकआउट फेलियर हो गया, फिर मार्केट अगर ये जो ऊपर निकल रहा है और अगर यहाँ से फॉर एग्जाम्पल मार्केट ने एग्जैक्टली यहाँ से अगर रिवर्सल लिया होता तो आपका ट्रेलिंग एसएल कहाँ पे था, आपका ट्रेलिंग एसएल था इस स्विंग के नीचे। मतलब चाहे कुछ भी हो जाए, मेरा ये स्टॉप लॉस था, अब मैंने मेरा ट्रेलिंग एसएल जो है मैंने यहाँ पे लगा दिया, मतलब मार्केट से मैं कुछ ना कुछ पैसे को घर लेके जाऊंगा। ये होता है ट्रेलिंग एसएल, है ना। तो ये फ्यूचर्स में तो जिसको प-, जो ट्रेड करते ये आप चार्ट पे भी लगा सकते हो, बट ऑप्शंस क्या क्या करेंगे, मतलब अगर आप ऑप्शंस में जैसे ट्रेड करते हो ऑप्शन बाइंग में, तो ये मार्केट मोमेंटम दे रहा है तब तक ठीक है, जब तक मार्केट का ये मोमेंटम चल रहा है तब तक ठीक है, बट साइडवेज होने के बाद अगर मार्केट सपोज करिए कि ये जिस तरह ऊपर चल रहा है, यहाँ से मार्केट अगर यहाँ पे साइडवेज चला जाता, फिर आप क्या करते, फिर आपका जो ट्रेलिंग एसएल है अगर आपने प्रीवियस स्विंग के नीचे भी लगाया है तो यहाँ पे थीटा डीके करके मे बी आपका ये स्टॉप लॉस का निकाल देता। सो, मेरा सजेशन रहेगा आपको कि जो फ्यूचर्स में ट्रेड करते हैं तो आप ये चार्ट पे लगा सकते हो, बट ऑप्शंस में जो ट्रेड करते हैं ना, आप वो ऑप्शन के जो प्राइस है उसके ऊपर लगाओ, मतलब प्रीमियम्स में लगाओ। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग यहाँ पे आते, आपने कोई प्रीमियम का फोर्टी थ्री थाउजेंड का हम लोग अगर यहाँ पे पकड़ लेते सी, आपने फोर्टी थ्री थाउजेंड का सी जो है वो वन फिफ्टी पे बाय कर दिया।
आपका एसएल जो था वो वो था 120 का, मतलब आपका जो स्टॉप लॉस जो था वो था 30 पॉइंट्स का, परफेक्ट। और आपका टारगेट क्या था, वन इस टू टू, मतलब आपने यहाँ पे वन इस टू टू मतलब 60 पॉइंट्स का यहाँ पे टारगेट रखा था, मतलब 210 वगैरह का आपने टारगेट रखा था। ये कहाँ पे रखा था, हम लोग तो प्रीमियम तो नहीं रखते, आप स्पॉट में रखते हो, ए, सॉरी चार्ट पे रखते हो, है ना। तो यहाँ पे जैसे ही मार्केट 150 पे आपकी बाइंग प्राइस है, मार्केट ऊपर जाने के बाद जैसे ही ये one one seventy, one eighty, one eighty के ऊपर निकल गया, मतलब क्या हो गया, आपका रिस्क टू रिवॉर्ड जो था वन इस टू वन आपको दिख रहा है। मतलब जैसे ही आपका profit one is to one दिखना स्टार्ट हो गया है, आप आपका ट्रेलिंग एसएल पे को आपके बाइंग प्राइस पे लेके आओगे। मतलब ये 120 का एसएल कैंसिल करके अब वो हो जाएगा 150 का। 150 का होने के बाद जैसे और आपका जो टारगेट था 210, मतलब वो प्रीमियम अब 210 पे आने के लिए रेडी हो गया, तो फिर आप आपका वो एसएल जो है वो 180 पे लेके आओगे और आपका पार्ट प्रॉफिट जो है वो 210 पे बुक कर दोगे, क्योंकि आपने जो है वो one is to one, one is to two का रिस्क टू रिवॉर्ड रेशो रखा था। तो जैसे ही आपका प्रीमियम 120 से 150 और 150 से 210 तक चला गया, तो ये जैसे ही 210 तक जाएगा, आपका एसएल जो रहेगा वो 180 पे चला जाएगा और 210 के आपका प्रॉफिट बुक हो जाएगा। उसके बाद जैसे जैसे ये प्रीमियम बढ़ता रहेगा तो आपका जो रिस्क टू रिवॉर्ड रेशो है ना one is to one, one is to two, one is to three, इस तरह आप इसको ट्रेल करते करते लेके जा सकते हो। मतलब हर 30 पॉइंट्स के साथ आप आपके ट्रेलिंग एसएल को लेके जाओ। यहाँ पे क्या होगा, ये जो मार्केट रैली करता है ना, इस रैली पे आप मोस्ट ऑफ द टाइम बाहर नहीं निकलोगे, क्योंकि आप एक बफर रखोगे कि मैं इतना बफर रखता हूँ, क्या पता मार्केट 2000 पॉइंट की रैली करेगा, तो 2000 पॉइंट की रैली पे आपको इस तरह होल्ड करके आप नहीं बैठ सकते कि ये मेरा एसएल है और मार्केट 2000 पॉइंट के बाद ये मेरा टारगेट है। नहीं, ऐसे नहीं होता, आपको कहीं ना कहीं आप बुक करते रहोगे। तो ये जो बुक करने में आपको फोमो आता है ना, ये मेरे हाथ से निकल ना जाए, तो ये आपको, इससे बचने के लिए आपको ट्रेलिंग एसएल यूज करो। मतलब मैं अगेन आपको बता देता हूँ, अगर आपने कोई प्रीमियम को 120 पे वगैरह बाय किया हुआ है, जैसे ही आपने एसएल कितना लगाया था फॉर एग्जांपल 100 में, मतलब आपने 20 पॉइंट्स की रिस्क ली थी, उसके अगेंस्ट आपको 40 मिल रहा है, 60 मिल रहा है ना, तो हर 20 पॉइंट्स को बाद आपके प्रीमियम में, मतलब आपके जो ब्रोकर रखा उसमें अगर लगाते हो तो ठीक है, या फिर आप एक फिक्स पकड़ लेते हो, तो ये जो प्रीमियम बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा, हर 20 पॉइंट्स के साथ आपका ट्रेलिंग एसएल को यूज करो। ये क्यों? क्योंकि अगर स्पॉट में मार्केट चल रहा है तो बहुत अच्छी बात है, बट अगर मार्केट साइडवेज हो गया ना, तो ये आपका क्या करेगा, ऑप्शन में प्रीमियम डीके करना स्टार्ट कर देगा। ये फिर सात आठ दस पॉइंट डीके करता जाएगा। तो ये डीके करने के बाद आप एक फिक्स अमाउंट को एनी how घर लेके जाओगे। तो यही चीज याद रखना कि ट्रेलिंग एसएल आपको कैसे यूज करना है। मैं आपको प्रीमियम में दिखा देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल अभी ये फोर्टी थ्री थाउजेंड का हम लोग सीई को पकड़ लेते हैं। मैंने यहाँ पे फोर्टी थ्री थाउजेंड का सीई पकड़ लिया। ये क्या दिख रहा है, ये देखो, यहाँ पे अगर मार्केट ने ब्रेकआउट कर दिया है, है ना, ये जो है यहाँ पे सी की प्राइस कितनी है, यहाँ पे सी की प्राइस है वन थर्टी। तो मैंने यहाँ पे वन थर्टी पे कोई कोई सी का बाय कर दिया। मेरा जो एस एल था वो पकड़ लो हंड्रेड था, है ना, या फिर वन टेन था, ये मेरा सपोज करिए एस एल था। और मार्केट निकल रहा है, जैसे ये वन थर्टी का अब ये वन फिफ्टी हो गया, मतलब क्या हो गया वन इस टू वन मेरा हो गया। उसके बाद ये वन फिफ्टी का वन सेवेंटी जाएगा, ये वन इस टू टू हो गया, ये मेरा वन इस टू थ्री हो गया। बट अभी यहाँ पे देखो, आपने आपका ट्रेलिंग एस एल एस एल यहाँ पे लगाया, उसके बाद जैसे आपने यहाँ पे लगाया और then आपने यहाँ यहाँ पे आने के बाद आपका ट्रेलिंग एस एल इस स्विंग के नीचे लगाया था, मतलब मार्केट ने आपको यहाँ पे बाहर बाहर निकाल दिया और आपने आपका profit one is to two book कर दिया। इस तरह आप ऑप्शन ऑप्शन प्रीमियम में एस एल लगा सकते हो। ये स्विंग जो है, ये प्रीमियम का स्विंग मत पकड़ना, मैं जस्ट आपको चार्ट में दिखाने के लिए ये स्विंग बता रहा हूँ। आप एक फिक्स अमाउंट पकड़ लेना जिसे कहते हैं रिस्क टू रिवॉर्ड। आपने रिस्क कितना लिया हुआ है उसके अगेंस्ट आपको रिवॉर्ड कितना पकड़ना है, उस तरह one is to one, one is to two, one is to three, इस तरह एस एल को ट्रेल करते करते कुछ ना कुछ जब जब आपका बड़ा प्रॉफिट दिखेगा, याद रखना कि इसमें से कुछ ना कुछ तो आपका घर लेके ही जाना है। नहीं तो टेन थाउजेंड का प्रॉफिट दिख रहा है, मार्केट ने ब्रेकआउट कर दिया था, रुकने के बाद आचे आने के बाद मैंने थ्री थाउजेंड लॉस पे निकाल दिया, मत करना। आपको टेन थाउजेंड प्रॉफिट दिख रहा है ना, तो उसमें से एट थाउजेंड आपको एनी how eight thousand से लेके सेवन थाउजेंड घर लेके जाने हैं। इसमें से आपको ट्रेलिंग एसएल को लेके निकलना है। अगर ये ऊपर चलता गया, टेन थाउजेंड का आपको प्रॉफिट दिख रहा है, कुछ टाइम के बाद वो थर्टीन थाउजेंड दिखेगा, आपका एसएल को टेन थाउजेंड पे लेके आओ, मतलब आपने पकड़ लिया कि अब मैं टेन थाउजेंड पे निकलूंगा। जैसे ये थर्टीन थाउजेंड का सिक्सटीन थाउजेंड चला जाएगा, आप थर्टीन थाउजेंड अमाउंट पकड़ लेना कि अब मैं तेरह हजार रुपये घर लेके जाऊंगा। ये मतलब दो हजार तीन हजार में जस्ट एग्जाम्पल बता रहा हूं, आप उस हिसाब से आपका अमाउंट को एडजस्ट कर देना और इस तरह ट्रेलिंग एसएल को यूज कर देना। I hope आपको ये कंसेप्ट समझ में आ रही होगी। उसके बाद ये देखिए, ये अपना इंस्टा आईडी है, अ, इस इंस्टा आईडी का डिस्क्रिप्शन में लिंक है, और टेलीग्राम लिंक का डिस्क्रिप लिंक भी डिस्क्रिप्शन में। तो आपने देखा कि आपने कोई फेक अकाउंट वगैरह ज्वाइन नहीं ना किया है, एक बार चेकआउट कर लेना, ठीक है। सो अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही होगी तो वीडियो को लाइक कर देना और आपका एक अच्छा खासा प्यारा कमेंट भी नीचे बता देना, और नेक्स्ट टाइम आपको कौन से टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए वो भी आप नीचे कमेंट पे बता देना, है ना। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आपका ख्याल रखना। Thank you.